Hey guys, welcome back. तो मैं रोहित एक बार फिर से आपके इस वीडियो में स्वागत करता हूं। तो गाइस, हमने अपना एंशिएंट इंडिया और मेडिवल इंडिया जो अपना हिस्ट्री का पार्ट वो ख़त्म कर दिया था। अब हम पढ़ेंगे मॉडर्न हिस्ट्री का इम्पोर्टेंट पार्ट। गाइस, ये मॉडर्न हिस्ट्री जो आपकी लेंदी होगी, तो इसमें क्या होगा, आपको कम से कम आपको दस पार्ट इस वीडियो के देखने को मिलेंगे। और इसमें क्या होगा कि गाइस आपको क्वेश्चन इसी में से आएंगे और हिस्ट्री के ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे तो चार से पाँच क्वेश्चन तक जो आपको हिस्ट्री के आएंगे वो आपको इसी पोर्शन से आ सकते हैं गाइस, ठीक है। तो अपना टाइम वेस्ट ना करते हो, अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं गाइस। तो देखते हैं, आज हम Advent of Europeans पढ़ेंगे इस वीडियो में। तो देखेंगे गाइस यूरोपियन यहाँ पर किस तरह से आते हैं, सबसे पहले कौन आता है, उसके बाद कौन आता है, वो यहाँ पर आके कहाँ कहाँ पर रहते हैं। तो गाइस मॉडर्न इंडिया की शुरुआत यहीं से होती है जब यहाँ पर यूरोपियन जो है यहाँ पर आ जाते हैं। तो यूरोपियन में सबसे पहले यहाँ पर कौन आता है, पोर्टुगीज यहाँ पर आते हैं। तो क्या होता है कि पहले भी वो बहुत बार कोशिश करते हैं लेकिन यहाँ पर आ नहीं सकते, नाकामयाब हो जाते हैं। लेकिन एक बार क्या होता है, यहाँ पे वास्को डे गामा करके, ठीक है, वास्को डा गामा करके वो कालीकट में पहुंच जाते हैं। कैलीकट में पहुंच जाते हैं कब, 1498 में, ठीक है। आते कहाँ से हैं, जगह का नाम है केप ऑफ गुड होप, ठीक है गाइस, यहाँ से आते हैं वो। तो कब आते हैं, जब यहाँ पे हिंदू रूलर होता है कैलीकट का जमोरिन, ठीक है, जमोरिन जो है हिंदू रूलर होता है कैलीकट का, तो उसके शासनकाल में यहाँ पर वो आते हैं, ठीक है। तो उनके साथ एक आ, कहा जाता है कि जिसके साथ वो आए थे वास्को डे गामा, ठीक है, जो उनकी नाव चला रहा था, तो उसका नाम था अबुल माजी, ठीक है गाइस। ये कुछ बुक्स में मिलता है, कुछ बुक्स में नहीं मिलता है, ठीक है। अभी आपको इतने याद रखना है कि वास्को डा गामा जो यहाँ पे 498 में आए थे, ठीक है, उस वक्त यहाँ पे जमोरिन एक राजा हुआ करता था, हिंदू रूलर था। तो अब इन्होंने अपनी सेटलमेंट कहाँ कहाँ करी, दामन में, ठीक है, सालसट में, चौल में, उसके बाद कैम्बे, कहीं ये सी ए एम बी ए भाई कैम्बे होगा, ठीक है, वेस्ट कोस्ट में है ये, और सैन थॉमस में, ये मद्रास के पास है, और हुगली में इन्होंने अपनी यहाँ पर सेटलमेंट्स की, अपने किले बनाए इन्होंने। तो इनका गाइस जो है अल्फोंसो डी अल्बुकर्की, आपको याद रखना है कि अल्फोंसो डी अल्बुकर्की जो है इनका बहुत ही इंपॉर्टेंट और एक बहुत ही खतरनाक इनका एक गवर्नर रहा है, ठीक है, सेकंड गवर्नर जो है इंडिया का। और ये फर्स्ट कौन सा था इनका, फ्रांसिस्को डी अल्माइडा, ठीक है, ये 1509 में इंडिया में आया था और इसने गोवा कैप्चर किया था कब, 1510 में, ठीक है इस आपको ये याद रखना है। तो चलते हैं अगले वाली स्लाइड पे, तो वहाँ पे देखते हैं हम डच। तो फ्रेंच के बाद यहाँ पर कौन आए गाइस, डच आए, ठीक है। तो डच कब आए, 1602 में, ठीक है। यहाँ पर उन्होंने पहली अपनी डच की ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पर उन्होंने बनाई, उसको तैयार किया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, डच को लेकिन इंग्लिश ने बाद में हरा दिया, याद रखना है आपको। डच को लेकिन इंग्लिश ने यहाँ पर हरा दिया था, पोर्टुगीज को भी इंग्लिश ने हराया था, ठीक है। तो डच को जब इंग्लिश ने हरा दिया तो कौन सी बैटल में, जब बैटल ऑफ बेदारा करके एक बैटल हुई, ठीक है, बेदारा की जगह पे एक बैटल हुई तो उसको बैटल ऑफ बेदारा का नाम दिया गया। 1759 में वो बैटल हुई तो वहाँ पे डच को यहाँ से खदेड़ दिया गया, ठीक है, और एक एग्रीमेंट यहाँ पे कर दिया कि डच जो है, जो उन्होंने इंडोनेशिया पे कंट्रोल किया था, ठीक है, मतलब कि डच जो है कंट्रोल करेंगे इंडोनेशिया पे और ब्रिटिश जो है कंट्रोल करेंगे इंडिया पे, श्रीलंका पे और मलाया आइलैंड पे, ठीक है गाइस। तो ये उनके बीच में एक एग्रीमेंट हुआ, किसके बीच में, डच और इंग्लिश के बीच में यहाँ पर एक एग्रीमेंट हुआ। सेटलमेंट कहाँ कहाँ पे हुई इनकी, इन्होंने अपनी एक पहली फैक्ट्री जो है मसूलीपट्टनम, ठीक है, जिसको मछलीपट्टनम कहा जाता है आज, तो मसूलीपट्टनम में 1605 में इन्होंने क्या किया, अपनी एक पहली फैक्ट्री को इन्होंने यहाँ पर तैयार किया और इन्होंने दूसरी फैक्ट्री से बनाई प्यूलीकट में, ठीक है, चिनसोरा, पटना, बालासोर, नागापट्टनम, कोचिन, सूरत, कराईकाल एंड कासिम बाजार में डच ने अपनी कंपनीज बनाई, ठीक है गाइज। तो चलते हैं अगले वाली स्लाइड पे, देखते हैं उसके बाद कौन आता है। पहले आ गए पोर्टुगीज, ठीक है, फिर आ गए डच, ठीक, फिर आ गए हमारे पास इंग्लिश। तो गाइज इंग्लिश यहाँ पे यानी कि ईस्ट इंडियन इंग्लिश यानी कि यहाँ पे इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी कब होती है, जब इनको क्वीन एलिजाबेथ जो इनको एक चार्टर दे देती है कि हाँ भाई आप जाओ, जा सिमरन जा, जी ले अपनी ज़िंदगी वहाँ पे जाके जिस तरह से करना है जिस तरह से कर, ठीक है। तो वहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी जो है यहाँ पर बन जाती है 1599 में, ठीक है, और उनको एक चार्टर यहाँ पे दिया जाता है, क्वीन एलिजाबेथ देती है सिक्सटीन हंड्रेड, सिक्सटीन हंड्रेड में उनको एक चार्टर यहाँ पे दिया जाता है कि जाओ आप यहाँ पे जाके ट्रेड वगैरह करो, ठीक है। तो जहांगीर जो है, जहांगीर के कोर्ट में जो है कैप्टन विलियम हाकिन जो है और सेंट थॉमस रो वहाँ पर जाते हैं, ठीक है। तो पहले तो जहांगीर के दरबार में जाते हैं तो जहांगीर उन्हें कहता है कि नहीं मुझे आपको फरमान नहीं देना है। फिर बाद में वो बहुत ही कुछ अलग टाइप के इंसान होते हैं, ये जो होते हैं sir Thomas Roe and captain William Hawkins, बहुत ही चालाक किस्म के इंसान होते हैं, ठीक है। तो क्या करते हैं, लेकिन फिर बाद में जब उसको बार बार जाते हैं तो जहांगीर मजबूर हो जाता है उनको फरमान देने के लिए, ठीक है। कैप्टन विलियम हाकिन को, हाकिन को वो एक क्या करता है, वो परमिट कर देता है, इजाज़त दे देता है कि वो एक अपनी फैक्ट्री तैयार कर देते हैं, कहाँ पे, सूरत में 1613 में अपनी पहली फैक्ट्री वो है तैयार कर देते हैं, ठीक है। तो 1615 में फिर से उनको क्या मिलता है, सर थॉमस रो फिर से अब आ, जा, आ जाते हैं यहाँ पे, उनको एक फिर से इम्पीरियल फरमान मिल जाता है कि वो अपनी, अपना यहाँ पे ट्रेड भी कर सकते हैं और अपनी फैक्ट्री को भी यहाँ पर इस्टेब्लिश कर सकते हैं, ठीक है। उन सारे हिस्सों में जहाँ पे मुग़ल एम्पायर, पूरा मुग़ल शासन जहाँ पर था, जहाँ पे मुग़ल रूल करते थे, और जहाँ पर जहांगीर का रूल था, उन सब जगहों पर 1615 में उनको ये जगह मिल गई, मतलब कि ये उनको फिर से एक इम्पीरियल फरमान से कहेंगे, ठीक है। उनको ये बहुत ही अच्छा यहाँ पे बहुत ही शानदार फ़ायदेमंद ये परमिट मिल गया कि वो जहाँ जहाँ पर जहांगीर का रूल है वहाँ पर वहाँ पे वो रूल कर सकते हैं। फिर चलते चलते क्या हो जाता है कि 1619 में क्या होता है, एक फैक्ट्री जो है इस्टेब्लिश करते हैं कहाँ पे, स्तूनाती पे, ठीक है। कौन करता है वो, जैब चारनॉक करके एक नाम इनका होता है, वो करते हैं। फिर 1698 में जब वो क्या करते हैं, जब ज़मींदारी, वो तीन विलेजेस की ज़मींदारी को एक्वायर कर लेते हैं, स्तुनाती, सुतानाती को, कलिकाटा को और गोविंदपुर को, ठीक है। इन तीन विलेजेस की जब वो क्या कर देते हैं, ज़मींदारी को एक्वायर क्या करते हैं, एक्वायर कर लेते हैं, तो उसके बाद जो कलकत्ता की सिटी है उसको फाउंड करते हैं, ठीक है, कलकत्ता की सिटी को बनाया जाता है। तो फोर्ट विलियम कॉलेज जो है, पहले क्या था, फोर्ट, फोर्ट एक किला था एक, बाद में इसको फोर्ट विलियम कॉलेज भी बनाया गया, बाद में ये कॉलेज बंद हो गया, कुछ रीजंस के कुछ कारण थे वहाँ पे। तो फोर्ट विलियम कॉलेज कब सेट किया गया, 1700 में सेट किया गया, ठीक है। और 1717 में क्या हुआ, जॉन सरमन, ठीक है, जॉन सरमन को भी एक फरमान यहाँ पर मिला, किससे, फारूक सियार, पगले राय जिनको कहा जाता है, ठीक है। फारूक सियार ने जॉन सरमन को 1717 में एक फरमान दिया, ठीक है, जिससे बहुत ज़्यादा कंसेशन मिली कंपनी को। उन्होंने कहा कि हाँ भाई आप यहाँ पे, आप क्या करो, आप यहाँ पे काम करो, ठीक है, तो आप यहाँ पे अपनी कंपनी को चलाओ, ट्रेड करो, बस हमें थोड़ा थोड़ा पैसा देते रहो। ये फरमान जो है, इस फरमान को Magna Carta of the company कहा जाता है। याद रखना गाइस, जो फरमान फारूक सियार ने किसको दिया था, जॉन सरमन को दिया था, इस फरमान को क्या कहा जाता है, इस फरमान को Magna Carta of the company भी कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद क्या होती है, बैटल ऑफ प्लासी, प्लासी का एक युद्ध होता है, ठीक है, जहां पे इंग्लिश जो है सिराजुद्दौला को हरा देती है, ठीक है। सिराजुद्दौला कौन होता है, ये बंगाल का नवाब होता है। यहाँ पे क्या होता है गाइस, बैटल ऑफ प्लासी को ये कहा जाता है कि बैटल ऑफ प्लासी जो है ये युद्ध हुआ ही नहीं था। यहाँ पे क्या हुआ था, एक साजिश रची गई जिससे इसके सिराजुद्दौला के अपने ही साथी थे, ठीक है, उन्होंने एक कंस्पिरेसी की, एक षड्यंत्र रचा, किससे मिलकर, जो यहाँ पर हमारे कौन थे, मीर कासिम थे, ठीक है। इन्होंने क्या किया, इनके साथ, सॉरी मीर कासिम नहीं, इनके अपने ही कुछ ना उनके नाम है, ठीक है, उनको क्या करके वो सब मिलके उन्होंने कहा, इंग्लिश ने कहा कि हम आपको बनाएंगे, ठीक है, तो आप क्या करो, हमारे साथ जुड़ जाओ। तो बैटल ऑफ प्लासी में ये हो जाता है। तो फिर यहाँ पे सिराजुद्दौला को वहाँ पे बोलते हैं आप घर चलो, वो कहते हैं कि तो अपने इंसान है, अपने ही आदमी है, तो अपने आदमी को देखकर वो उसको ले जाते हैं और वहाँ पे जाकर उसको हैंग करके उसको मार देते हैं, ठीक है। तो बंगाल का नवाब होता है ये। इसके बाद बैटल ऑफ बक्सर होती है, ठीक है, 1764 में होती है, आपको डेट याद रखनी है। बैटल ऑफ प्लासी जो 1757 में होती है, आपको ये डेट भी याद रखनी है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, कैप्टन मुनरो जो होता है, मीर कासिम, ठीक है, बंगाल का होता है, शुजाउद्दौला अवध का होता है, और शाह आलम मुगल एम्परर होता है उस वक्त का सेकंड, इन सबको हरा देते हैं, ठीक है। बैटल ऑफ बक्सर में कैप्टन मुनरो होते हैं, ये इन सबको हरा देते हैं। यहाँ पे क्या, क्या होता है कि मीर कासिम जो होता है शुजाउद्दौला को बोलता है आप मेरी मदद कर दो, ठीक है, सोचते हैं कि मिलकर जो है हम इनको हरा देंगे, लेकिन तब तक यहाँ पे इंग्लिश की जो है, ब्रिटिशर जो है, उनकी जड़ें बहुत ज़्यादा मजबूत हो चुकी थी, ठीक है, तो उनको हराना बहुत ही मुश्किल था। तो इसके आगे क्या होता है गाइस, बैटल ऑफ बक्सर हो जाती है। इसके आगे क्या होता है कि एक चीज़ मैं आपको और बता दूं यहाँ पे, इसमें क्या है कि शाह आलम, ठीक है, क्या करते हैं, शाह आलम जो है 1765 में बैटल ऑफ बक्सर के बाद ही क्या करते हैं, ब्रिटिशर को दीवानी ऑफ राइट दे देते हैं। क्या करते हैं, दीवानी ऑफ राइट्स दे देते हैं। कहाँ कहाँ की दीवानी देते हैं उनको, बिहार की, ठीक है गाइज, बंगाल की एंड उड़ीसा की, ठीक है। उनको दीवानी ऑफ राइट मिल जाता है कि नहीं कि वहाँ पे वो क्या कर सकते हैं, अपना अपना ट्रेड आराम आराम से कर सकते हैं। इसके बाद गाइज यहाँ पर डेन्स आते हैं, इनको डैनिश भी कहा जाता है, ठीक है। तो डैनिश ईस्ट इंडिया कंपनी कब बनती है, यहाँ पे 1616 में बनती है। तो डैनिश कॉलोनी, ठीक है, उनका नाम था ट्रॉन केबार, ठीक है, ट्रॉन केबार उनकी एक कॉलोनी का नाम था, ठीक है, जो कहाँ पर बनाई थी उन्होंने, साउदर्न कोरोमंडल कोस्ट जो है इंडिया का, वहाँ पे उन्होंने इसको बनाया था, ठीक है। अभी उन्होंने सेटलमेंट कहाँ कहाँ पे इनकी सेटलमेंट हुई थी, सेरामपुर बंगाल में एक जगह है, ठीक है, ट्रेन के बाद ये कहाँ पर है, तमिलनाडु में, ठीक है। उसके बाद उन्होंने अपने सेटलमेंट को इंग्लिश को बेच दिया, कब, 1848 में, और यहाँ से वो अपने जहाँ से आए थे वहाँ चले गए, ठीक है। इसके बाद आपको पूछा जाएगा कि लास्ट यहाँ पर कौन आए हैं, लास्ट आए हैं गाइस फ्रेंच, ठीक है। तो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पर कब बनती है, 1664 में बनती है, ठीक है। तो किसके अंडर बनती है, कॉलबेट करके, ठीक है, कॉलबेट करके इनका एक वो था, किंग था, यानी कि उसको हम कह सकते हैं कि वो उनका एक कमांडर भी था, उसके अंडर इसको बनाया गया, ठीक है। फर्स्ट फ्रेंच फैक्ट्री कहाँ पे इस्टेब्लिश होती है, सूरत में, ठीक है। कौन करता है इसको इस्टेब्लिश, फ्रैंकोइस कैरन, 1668 में पहली फैक्ट्री इनकी होती है। उसके बाद एक दूसरी फैक्ट्री ये तैयार करते हैं कहाँ पे, मसूली पट्टनम में। क्यों करते हैं, क्योंकि इनको ट्रेड करना होता है, ठीक है। ट्रेड करने के लिए ये इन फैक्ट्रीज को सेटअप करते करते रहते हैं। फिर इन्होंने यहाँ पे 1669 में क्या किया, दूसरी फैक्ट्री मसूली पट्टनम में तैयार की। तो इनको याद रखना कि फ्रेंच को भी इंग्लिश यहाँ से खदेड़ देती है, ठीक है। बैटल ऑफ वांडीवाश 1760 में एक बैटल होती है, जहाँ पे क्या किया जाता है, फ्रेंच को भी यहाँ से खदेड़ दिया जाता है, ठीक है गाइस। तो चलते हैं आगे गाइस, आज इतना ही करते हैं, ठीक है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने शॉर्ट बनाई, क्यों किया, क्योंकि मैं चाहता था कि थोड़ा सा आपको ओवरव्यू मिल जाए कि यहाँ पर ब्रिटिशर किस तरह से यहाँ पर आए हैं, किस तरह से उन्होंने यहाँ पर अपना राज जमाया, ठीक है गाइस। आपको इतना ही याद रखना, ज़्यादा आपको लेंथी जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इसी के यहाँ पे वीडियो खत्म करते हैं, तो अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे इसके अगले वाला पार्ट, ठीक है। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, Thank You.